जून से वैपार खोलने की यहाँ पर मांगी की चलिए आगे बढ़ेंगे बात करेंगे लकसर के लकसर के अकूड कला गाउं में मगरमक्ष के एक घर में घुशने का हड़कंप मच गया है आपको बता दे मगरमक्ष एक घर में घुश गया जिसके बाद घर में हड़कंप मच तो उसकर दोरान मगरमच लोग यहां आप से भागने लगे आपको बता देख जिसके बाद मकान मालेक ने मामले की सूचना अर्थिकारी को दी और जिसके बाद सूचना मिलते ही वन विभाग की टीम मौके पर पहुची और मगरमच का रेस्क्यू कर पकड़ लिया गया है वहीं गंगा नदी भोगपूर में सुरक्षित छोड़ दिया गया है गलीमत ये रही है कि इस घटना में कोई जान हान नहीं हुए आपको बता दे कि मगरवच मिला जिसके बाद लोगो कि वहां पर हल चल हुई तो इसको देखा गया इसके बाद वहां पर लोगों में हरकम मच गया साथी बन विभाग को जब इसको रे मामले की सूचना दी गई मौके पर पहुची बन विभाग की टीम ने इसको पकड़ लिया है तस्वीर आप देख सकते हैं किस तरीके से एक और इसी ख़बर पर हमारे साथ अरुन कुमार लगातार बने हुए अरुन जिस तरीके से मगरमच एक घर में घुसा और इसके बाद हड़कम मज गया क्या कुछ पूरा मामला है छी बिल्कुल मैं आपको बता दू इसमें देर रात मगरमच कहीं से आकर गाउं में जो कार के नीचे चिपकर बैठ गया था सुबह जब कार स्वामी जो कार लेकर चलने लगे तो वह कार की जो आवाज है उसको सुनकर और लोगों की हल्चल देखकर वे हडबडागर जो है कार के पास ही एक मकान में गुश गया जिसमें जो है परिवार वाले जिनके घर में मगरमच खुशा था उनमें भी जो है बाहर भागने लगे और हड़कम बच गया पूरे गाउं में सूजना आपके परे फैल गई उसके दोरा नहीं लगसर वन रेंज जादीकारी को इसकी सूचना दी गई वन रहें जादीकारी गोरा वागरवाल के दोरा जो लगसर की जो रेस्क्यू टीम है उसको मोके पर भेजा गया और कडी मशकत के बाद रेस्क्यू टीम ने मगरमच को रेस्क्यू कर भोगपुर गंगा में सुरक्षी छोड़ दिया जी चलिए तमाम जानकारी साजा करने के लिए बहुत बहुत शुक्री आप कारून तो यहां पर मगरमच को पकड़ लिया गया है और साथ इसको जंगलों में छोड़ दिया